Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और आज चलिए हम आपका टेस्ट लेते हैं। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Coal एंड petroleum के MCQ जो कि रिलेटेड है NCERT से। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे वो MCQ भी ऐड होंगे जो कि प्रीवियस ईयर में आए हैं और आ सकते हैं। तो अब डिपेंड करता है कि आपको कितनी नॉलेज है और आपके कितने सही होंगे। यहाँ पे 20 MCQ हैं, हम आपको 5 टू 10 सेकंड देंगे इनका आंसर देने के लिए। आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए साथ में, क्योंकि ये लाइव स्ट्रीम चली हुई है जो कि हमने प्रीमियम के थ्रू डाली है, तो ये प्रीमियर के रूप में जो है आपके सामने यहाँ पे चली है। वैसे तो ये रिकॉर्डेड वीडियो है, ओके। तो मैं भी यहाँ पे आपके साथ पार्टिसिपेट करूँगा और देखूँगा कि कितने जो है आपके आंसर सही हो रहे हैं। तो सारे के सारे लाइव स्ट्रीम के ऊपर आके अपने कमेंट दीजिए, क्योंकि काफ़ी पूछा गया था हमसे कि आप जो है टिक किए हुए क्वेश्चन डालते हैं जिससे हम अपने नॉलेज को एनहांस नहीं कर पाते। तो आइए आज चेक कर लीजिए कि आपको कितनी नॉलेज है। तो let's start and last में ज़रूर बताइए कि आपके कितने जो हैं सही हैं, क्योंकि हम यहाँ पे आपको आंसर भी बताएंगे। तो let's start the video. First question है वाटर is a, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है और I think सभी का ये राइट होगा। तो आपके पास यहाँ पे फाइव सेकेंड में आपको देता हूँ इसको करने के लिए। यहाँ पे मैं अभी टाइम लिख रहा हूँ बट मैं नहीं लिखूँगा इसके बाद, क्योंकि जिसको आता है वो डायरेक्टली यहाँ पे इसका आंसर लिख देगा। ओके, ए बी करके भी आप नीचे आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास when coal burn in air then, जब कोल जो है बर्न होता है तो क्या प्रोड्यूस होता है? आपको जल्दी से इसका आंसर बताना है। ए बी सी डी करके आप नीचे आंसर दे दीजिए। ओके, तो जब कोल बर्न होता है तो हमारे पास प्रोड्यूस होता है कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट हमारे पास purest form of carbon is. चलिए अब आगे आपके पास NCERT के रियल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो प्योरेस्ट फॉर्म कौन सी है कार्बन की? तो राइट आंसर is, जल्दी से इसके आंसर बताइए। वो है आपके पास कोक। कोक जो है प्योरेस्ट फॉर्म है कार्बन की। नेक्स्ट हमारे पास कोलतार कंटेन अबाउट, जो आपके पास कोलतार है उसमें कितने सब्सटेंस जो है वो प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है 300 सब्सटेंस, 400 सब्सटेंस, 200 सब्सटेंस या 100 सब्सटेंस। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपके पास 200 सब्सटेंस। नेक्स्ट हमारे पास first oil well was drilled in, कि जो सबसे पहले तेल का कुआं था वो कहाँ पे बना था या कहाँ पे ड्रिल किया गया था। ये जीके के टाइप में क्वेश्चन है आपके पास, पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि NCERT की बुक में ये अवेलेबल है। तो जल्दी से इसका आंसर बताइए। नॉर्मल सी बात है, जो कि रिच कंट्री होती है यूएसए, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में जो है तेल का कुआं पहला आया था। नेक्स्ट हमारे पास P C R A stands for, तो पी सी आर ए की क्या फुल फॉर्म होगी? आज हम स्टडी कर रहे हैं petroleum क्रूड ऑयल से रिलेटेड, तो इसकी जो डेफिनेशन होगी वो भी इसी से रिलेटेड होगी। तो यहाँ पे हम आपको एक हिंट हमने दे दी, जल्दी से इसका आंसर बताइए कि कौन सा इसका आंसर होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपके पास petroleum conservation research association. Okay, B is the right answer. Question number seven है an example of fossil fuel. यहाँ पर आपको फॉसिल फ्यूल का एग्जाम्पल बताना है। तो प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन आया था और आपको इसका आंसर आना चाहिए कि एक्चुअल में फॉसिल फ्यूल होता क्या है। तो फॉसिल फ्यूल आपके पास होता है, इसका आंसर जल्दी से नीचे कीजिए comment, coal. Okay, option C is the right answer. Next हमारे पास which of the following is natural resource. यहाँ पे आपको बताना है कि नेचुरल रिसोर्स कौन सा है। ऑप्शन इजी से है कार, बस, वाटर, पार्क। तो नेचुरल कौन सा है हमारे पास? वाटर। नेक्स्ट हमारे पास which of the following is man made resource. Guys यहाँ पे कुछ जो है नॉर्मल से क्वेश्चन भी इनमें ऐड हैं जो कि NCERT की बुक से रिलेटेड है। तो कौन सा मैन मेड रिसोर्स है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, दैट इज पार्क्स। नेक्स्ट हमारे पास which of the following is obtain from coal tar. ये क्वेश्चन प्रीवियस से प्रीवियस ईयर में आया था। ओके, यानी पिछले से पिछले पेपर में ये क्वेश्चन आया था। ओके, तो कोल तार से क्या मिलता है हमें? नेफ्थलीन बॉल्स। क्वेश्चन आया था कि नेफ्थलीन बॉल किससे मिलती है। एग्जाम्पल थे सारे आपके पास, कोल तार, petroleum, कोक। ओके, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट गिवन है, आपको बताना है कि राइट कौन सी है और रॉन्ग कौन सी है। Read the following statements and select the correct one. First है coal, petroleum and natural gases are fossil fuel. तो ये क्या सही है? हाँ जी, ये जो है सही है। आप इनके जल्दी से नीचे आंसर बता दीजिए कौन सा सही होगा, मैं आपको इनको तब तक करवा देता हूँ। Coal and petroleum and natural gases are fossil fuel, right है। Coal and natural gases are exhaustible resource and sorry exhaustible resource, तो ये भी आपके पास राइट आंसर है। सी हमारे पास coal is used in manufacture of steel, तो ये क्या राइट होगा? हाँ जी, ये भी राइट है। Fossil fuel are present in limited quantities, ये भी राइट है। सारे के सारे राइट हैं। यहाँ से आपके पास फोर क्वेश्चन बन गए। अगर आपको फोर आते हैं तो आप इजी वे में इनको कर पाएंगे।
नेक्स्ट है हमारे पास the slow process of conversion of dead vegetation into coal is called. तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि जो स्लो प्रोसेस होती है conversion of dead vegetation into coal, यानी जिनसे जो है कोयला बनता है, कोल फॉर्म होता है, वो प्रोसेस कौन सी है? जल्दी से इसका आंसर बताइए। ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा आपके पास। तो उसका जो राइट आंसर है आपके पास वो है option number D. Okay, next हमारे पास identify the gas that is generally produced when coal is burn in the presence of lot of air. कि जब कोल बर्न होता है in the presence of lot of air तो सबसे ज़्यादा क्या प्रोड्यूस होती है हमारे पास। और साथ में अगर आपको पता है तो जब हाफ बर्न होता है यानी जब एयर जो है कम होती है तब क्या प्रोड्यूस होता है, तो उसको आप लिख सकते हैं। सबसे पहले आप इसका आंसर लिखिए, तो इसका जो आंसर होगा आपके पास वो होगा कार्बन डाइऑक्साइड। जब लॉट ऑफ एयर प्रेजेंट होगी, जब लॉट ऑफ एयर प्रेजेंट नहीं होगी तो हमारे पास जो है वो कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है। सल्फर एंड नाइट्रोजन ये कब बनते हैं? ये गाड़ियों से निकलते हैं, यानी जब फॉसिल फ्यूल जो है वो बर्न होता है ये तब हमारे पास आते हैं, यानी petroleum से निकलते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास coal is used in manufacture of. तो ये क्वेश्चन अभी हमने ऊपर किया था जब हमने 11 क्वेश्चन किया था, अगर आपको याद हो तो ये क्वेश्चन किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा हमारे पास? ऑप्शन नंबर सी, अभी हमने किया था ऊपर, अगर आपको याद हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं सी ऑप्शन था, coke is used in manufacture of steel. Okay, next है हमारे पास which of the following is used in metal extraction, कि कौन सा जो सब्सटेंस है वो मेटल एक्सट्रैक्शन में यूज किया जाता है। हमारे पास ऑप्शन है कोक, petroleum, कोल गैस या कोल तार। तो मेटल एक्सट्रैक्शन में कौन सा यूज होता है, जल्दी से इसका आंसर बताइए। मैं थोड़ा सा टाइम दे रहा हूँ, 3-4 सेकंड का, ताकि आपको नीचे लिखने में ज़्यादा परेशानी ना हो। तो इसका जो राइट आंसर होगा आपके पास वो होगा कोल तार। ओके, कोल तार जो है वो यूज़ किया जाता है, सॉरी कोल तार नहीं, इसका जो आंसर है वो है आपके पास कोक। कोक यूज़ की जाती है मेटल एक्सट्रैक्शन में। Okay, the right answer is option number A. Next है हमारे पास which among the following is used in the manufacture of perfume. Perfume बनाने में कौन से सब्सटेंस का यूज किया जाता है? ऑप्शन है कोल तार, कोल गैस, कोक, केरोसिन। जल्दी से इसका आंसर बताइए, परफ्यूम में कौन सा सब्सटेंस यूज होता है? तो परफ्यूम में हमारे पास यूज होता है Coal tar. Okay, option number A जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट हमारे पास which of these is used as a solvent for dry cleaning, कि कौन सा सब्सटेंस है एज ए सॉल्वेंट यूज होता है फॉर ड्राई क्लीनिंग। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस हैं, जल्दी से इनके आंसर बताइए। तो इसका जो राइट आंसर आपके पास होगा वो होगा पेट्रोल। 18 है हमारे पास, तो ये डायरेक्ट आपके पास आंसर है। ओके, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं कि कौन सा सब्सटेंस जो है कहाँ पे यूज़ होता है। वैसे तो कॉलम वाइज था, बट मैंने यहाँ पे डायरेक्टली आंसर लाए हैं ताकि यहाँ पे ज़्यादा कन्फ्यूज़न ना हो। तो LPG liquid petroleum gas as a fuel for home and industry. Petroleum कहाँ यूज़ होता है? Motor fuel and aviator aviation fuel में। नेक्स्ट हमारे पास बिटमैन कहाँ पे यूज़ होता है? पेंट एंड रोड फेसिंग। ये भी काफ़ी टाइम क्वेश्चन पूछा जाता है, अभी पूछा तो नहीं गया बट पूछा जा सकता है, तो आप इसको जरूर याद रखिए। Bitumen, B I T U bitumen. Okay, bitumen, इसको आप जरूर याद रखिए। नेक्स्ट है हमारे पास पैराफिन वैक्स, ये भी जो है आपके पास petroleum का प्रोडक्ट है, यूज़ किया जाता है ऑइंटमेंट में, कैंडल्स में, बेसलिन्स में। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास which of the following are the product obtain from coal. Okay, हमने petroleum का तो पढ़ा था कि petroleum से कौन-कौन से प्रोडक्ट मिलते हैं, अब है कोल से कौन-कौन से प्रोडक्ट मिलते हैं। हम 6 ऑप्शन लाए हैं ताकि आपको ज़्यादा क्लियर हो। तो सबसे पहले petroleum के कौन-कौन से होते हैं? पेट्रोल petroleum का है, पैराफिन वैक्स भी petroleum का है, और कौन सा है जो कि petroleum का है आपके पास? कोई नहीं है। It mean coal tar, coal gas, ammoniacal liquor, coal, ये चारों के चारों जो है आपके पास कहाँ से आते हैं? कोल से आते हैं। ओके, petroleum का यहाँ पे हमने आपको बता दिया। नेक्स्ट हमारे पास Pavin is very conscious of pollution, so to reduce the effect of pollution which fuel should she use for her vehicle. कि जो पेविन है आपके पास वो काफ़ी कॉन्शियस होता है पॉल्यूशन से रिलेटेड, तो वो पॉल्यूशन को कम करता है। तो कौन से फ्यूल में जो है इसे यूज़ किया जाता है? इसे यूज़ किया जाता है आपके पास सीएनजी में टू रिड्यूस पॉल्यूशन। तो यहाँ पे 20 क्वेश्चन ख़त्म होते हैं। I think जो भी आपके पास नेक्स्ट टेट आएगा उसमें आपके पास यहीं से आपके पास chemsitry के क्वेश्चंस बन जाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए पीरियडिक टेबल से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं वो मैं आपके लिए लेकर आऊँगा, क्योंकि पीरियडिक टेबल से भी 4-5 क्वेश्चन आपके पास बन सकते हैं, 3-4 क्वेश्चन इसी वीडियो से आपके पास बन जाएंगे।
अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियो भी देखी है तो गारंटी है कि आप इन क्वेश्चन को मिस नहीं करोगे। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी एंड हमें ज़रूर बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन जो हैं सही हुए, कितने क्वेश्चन गलत हुए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अगर आप हमारे चैनल के ऊपर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए एंड बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और गाइज आजकल थोड़ा नेट, इंटरनेट एंड यूट्यूब का इशू है कि नोटिफिकेशन नहीं जा रही है, तो हाँ आप दिन में हमारे चैनल को एक बार ज़रूर चेक कीजिए क्योंकि डेली अपलोड हम वीडियोस यहाँ पे अपलोड करते हैं, तो हो सकता है कि आपको नोटिफिकेशन नहीं गई हो और वीडियो अवेलेबल हो। तो चैनल को शाम को एक बार ज़रूर चेक कीजिए तकरीबन आठ नौ बजे, ताकि कोई वीडियो आपसे छूट ना पाए। Thank you, have a nice day.